फ्रेंड, जितने भी छात्र एग्जाम देने वाले हैं 2023 में दोस्तों 2 फरवरी को फिजिक्स का, उन सभी छात्रों के लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, क्योंकि यहाँ से जितने भी क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ सारे के सारे इंपॉर्टेंट है दोस्तों, और सभी क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम में सीधे पूछे जाने वाले हैं, ठीक है। तो जितने भी छात्र इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन 2023 में 2 फरवरी को शामिल होने वाले हैं फिजिक्स का, चलिए वीडियो को अंत तक सभी देखना। तो मैं आपको सभी को पैटर्न बता दूँ, 70 क्वेश्चन रहेंगे ऑब्जेक्टिव का, जिसमें से 35 का जवाब देना है, 20 रहेगा लघु उत्तरीय जिसमें से सिर्फ और सिर्फ 10 का जवाब देना है, और 6 रहेंगे दीर्घ उत्तरीय जिसमें से 3 का जवाब देना है। टोटल 3 घंटे 15 मिनट समय रहेंगे और पूर्णांक जो रहेंगे टोटल 70 मार्क्स के, क्योंकि 30 मार्क्स आप सभी का प्रैक्टिकल होता है, ठीक है। तो चलिए एक एक प्रश्न देखते हैं दोस्तों। यहाँ पे फिजिक्स का 2 फरवरी को आने वाला काफ़ी important viral objective type question, अंत तक सभी देखना, एक एक प्रश्न इंपॉर्टेंट होगा। चलो दोस्तों पहला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पे पहला प्रश्न पूछा गया है कि आवेशित समतल चालक के नज़दीक विद्युत क्षेत्र का जो मान होता है वो कितना होता है। देखिए आवेशित समतल चालक है यहाँ पे, electric field near a charge plane conductor is, option number A है यहाँ पे epsilon epsilon upon epsilon naught, ठीक है, sigma upon epsilon naught, sigma upon two epsilon naught, यहाँ पे एप्सिलॉन नॉट इंटू सिग्मा। देखिए आवेशित समतल चालक के नज़दीक विद्युत क्षेत्र का जो मान होता है, सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट होता है, ठीक है। जो ऑप्शन नंबर आपका एम है यही करेक्ट हो जाएगी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, ठीक है। थोड़ा सा फास्ट करते हैं दोस्तों ताकि आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस यहाँ पे हो सके और फटाफट याद करते चलिए, ठीक है। विद्युत क्षेत्र ई और विद्युत क्षेत्र भी में विद्युत विभव भी के बीच निम्नलिखित में से कौन सा संबंध है, रिलेशन सही है, यही पूछा गया है। तो ई बराबर होता है minus D V upon D R, ठीक है। जो ऑप्शन नंबर आपका ए में है यही इसका रिलेशन जो है करेक्ट हो जाएगी, option number A. Third number प्रश्न देखते हैं। कहा गया कि 9 किलोमीटर त्रिज्या वाले गोलीय चालक की जो विद्युतीय धारिता होती है, देखिए धारिता पूछा गया है दोस्तों यहाँ पे, है ना, विद्युतीय धारिता capacitor, electrical capacitor, capacity of spherical conductor of radius 9 kilometre. जब रेडियस 9 किलोमीटर रहेंगे तो विद्युतीय धारिता का जो मान होगा, इसका फार्मूला बेस्ट क्वेश्चन है ये, ऑप्शन नंबर ए के साथ चलना है, 1 microfarad is the correct answer हो जाएगी। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। कहा गया कि समांतर पट्टिका संधारित्र का जो धारिता होता है वो कितना होता है। देखिए समांतर पट्टिका संधारित्र का जो धारिता होता है वो होता है आपका ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगी, epsilon naught, epsilon naught R into A upon D, correct answer 4 का ए यहाँ पे राइट हो जाएगी। चलिए फिफ्थ नंबर देख लेते हैं। कहा गया है कि गैल्वेनोमीटर का प्रतिरोध जी है, ठीक है, और वोल्टमीटर का प्रतिरोध जी भी है, उसके बीच जो कौन सा रिलेशन जो है संबंध सही है। देखिए जब भी पूछा जाएगा वोल्टमीटर का प्रतिरोध हमेशा गैल्वेनोमीटर के प्रतिरोध से बड़ा होगा, ठीक है, इसको आप लोग को ध्यान में रखना है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा, 5 का ए। चलिए 6 नंबर देख लेते हैं प्रश्न। कहा गया है कि व्हीट स्टोन ब्रिज का व्यवहारिक ढांचा जो निम्नलिखित में से कौन है। देखिए व्हीट स्टोन ब्रिज का जो व्यवहारिक ढांचा है वो निम्नलिखित में से कौन है, तो वो है मीटर ब्रिज, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगी। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। 7 नंबर कहा गया है कि एक तार का प्रतिरोध प्रतिरोध एक तार का जो विशिष्ट प्रतिरोध हुआ वो निर्भर करता है किसके, लंबाई पर, अनुप्रस्थ काट के व्यास पर, द्रव्यमान पर। देखिए सही उत्तर हो जाएगा पदार्थ की प्रकृति पर, नेचर ऑफ मटेरियल पर निर्भर करता है एक तार का विशिष्ट प्रतिरोध। अगला प्रश्न देख लेते हैं। कहा गया है कि क्रिक किरखॉफ के बिंदु नियम में निम्नलिखित में से कौन भौतिक राशि जो संरक्षित रहती है, ऊर्जा, आवेश, संवेग या द्रव्यमान। सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पे आवेश का हो जाएगा, चार्ज हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी।
चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। कहा गया कि धारावाही चालक के अंदर इलेक्ट्रॉन की जो गति होती है वो कितनी होती है। देखिए धारावाहक धारावाही चालक के अंदर जो इलेक्ट्रॉन की गति होती है वो होता है आपका अवमंदी, डी एक्सीलरेटेड होता है, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है कि विद्युत परिपथ की शक्ति, कई बार मैंने आप लोगों को बता रहा है दोस्तों, यहाँ पे वी आई बराबर होता है पी, ठीक है, और वी बराबर I R, इसी वाले फार्मूला से दोनों से बन जाता है। सही उत्तर हो जाएगा पी बराबर यहाँ पे वी स्क्वायर अपॉन आर. देखिए इस तरह के प्रश्न एक नंबर आप लोगों को फिक्स है कि पूछा ही पूछा ही जाएगा, ठीक है। तो दस को एक बार ये फार्मूला और ये दो दोनों फार्मूला को आप याद रखोगे तो दो प्रश्न आपको आसानी से बनते चले जाएंगे। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। कहा गया है कि चुंबकीय क्षेत्र में गतिशील आवेश पर बल के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सही है। देखिए अंत तक सभी देखना, एक एक प्रश्न इंपॉर्टेंट है और सारे प्रश्न आप सभी के एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं, ठीक है। तो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों एफ वेक्टर बराबर यहाँ पे Q into V cross B, ठीक है, ये वाला याद रखना है, we cross B जब भी पूछा जाएगा चुंबकीय क्षेत्र में गतिशील आवेश पर, ये वाला नहीं होगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी करेक्ट हो जाएगी। अगला प्रश्न देख लेते हैं ट्वेल्व नंबर की चुंबकीय फ्लक्स का जो एसआई मात्रक होता है कितना होता है। देखिए the magnetic flux of unit, the unit of magnetic flux, magnetic flux का जो यूनिट होता है वो आपका होता है वेबर, क्या होता है, डब्ल्यू बी वेबर। अगला देख लेते हैं, कहा गया कि जिस परिपथ पे सिर्फ प्रतिरोध होता है उसका शक्ति गुणांक क्या होता है। देखिए जब भी पूछा जाए कि जिस परिपथ में सिर्फ और सिर्फ शक्ति गुणांक होता है, सॉरी प्रतिरोध होता है, उसका शक्ति गुणांक ऑप्शन नंबर ए ओनली एक होती है उसका शक्ति गुणांक, ठीक है, केवल और केवल एक। चलिए अगला देख लेते हैं। कहा गया कि प्रत्यावर्ती धारा का मूल वर्ग मा मूल वर्ग माध्यम, देखिए प्रत्या प्रत्यावर्ती धारा का मूल वर्ग माध्य मान जो होता है वो कितना होता है। देखिए शिखर धारा अपन रूट टू, जब शिखर धारा का मान पूछा जाएगा तो रूट अंडर टू गुने मूल वर्ग माध्य मान हो जाएगा, ठीक है। इस पे आधारित दो दो मार्क्स के प्रश्न पूछे जाते हैं, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा चौदह का सी। चलिए पंद्रह नंबर देख लेते हैं। कहा गया है कि देखिए ये तो बहुत ही भी है, हर एक बार पूछा जाता है कि एक चुंबक के चुंबकीय लंबाई एल एम है, ज्यामितीय लंबाई एल जी है, इस दोनों के बीच जो रिलेशन बनता है वो क्या है। देखिए सिक्स यहाँ पे क्या होता है, देखो फाइव एल जी बराबर या सिक्स एल एम बराबर होता है फाइव एल जी के, ठीक है। कभी कभी इस साइड एल जी दे दिया जाएगा, कभी कभी इस साइड एल एम आप लोग को मिल जाएगा। देखिए सिक्स एल एम बराबर फाइव एल जी होता है, ठीक है। इस तरीके से अगर बनाओगे इसका फर रिलेशन तो एल एम बटा एल जी ये हो जाएगा पाँच बटा छः हो जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एल एम है ना, सिक्स एल एम इधर है और five L G, option number A आपका ए है, यही आपका करेक्ट हो जाएगी, ठीक है। सिक्स एल जी ये नहीं होगी, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, यदि बी एच पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र है का चैतिक घटक और जो डेल्टा है वो नमन कोण हो तो पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के जो लिए निम्नलिखित में से कौन सा सही, यहाँ पे पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के लिए निम्नलिखित में से कौन सा यहाँ पे सही हो जाएगी, ठीक है। तो सही उत्तर हो जाएगा सोलह का option number A, B H upon cos delta, क्या हो जाएगा cos delta, option number A यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, चुंबकन तीव्रता की जो इकाई होती है वो कितनी होती है? देखिए चुंबकन तीव्रता की जो इकाई होती है the unit of intensity of magneti magnetization, ठीक है, सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पे एम्पियर मीटर इनवर्स, ठीक है, या फिर एम्पियर पर मीटर या फिर ampere metre inverse. Option number आपका क्या हो जाएगा? ए यहाँ पे करेक्ट, सी करेक्ट हो जाएगी, सी सत्रह का सी यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगी, याद रखिएगा। अठारह नंबर देख लेते हैं कि चुंबकीय याम्योत्तर जो होता है वो क्या होता है। देखिए चुंबकीय याम्योत्तर जितने भी है एक ऊर्ध्वाधर तल होता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे अठारह का डी सही उत्तर हो जाएगा, ए वर्टिकल प्लेन। ये भी बहुत ही भव्य प्रश्न है दोस्तों। आवर्धन क्षमता पूछा गया है सूक्ष्मदर्शी का सामान्य समायोजन में, तो ये होता है one plus D by F. क्या होता है? One plus D by F, ये फॉर्मूला होता है, ऑप्शन नंबर ए। चलिए बीस नंबर देख लेते हैं। कहा गया है कि सामान्य आँख लेंस का फोकस दूरी, देखिए कभी कभी पूछा जाता है सुस्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी और फोकस दूरी यहाँ पे पूछा गया तो ये दो सेंटीमीटर होता और ये स्पष्ट जो है न्यूनतम दूरी होगा। अब जस्ट आगे प्रश्न आएगा, यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए हीरा का, पानी का और ये कांच का क्रांति कोण पूछा जाता रहा है दोस्तों, तो इसको आप लोग को याद रखना है कि हीरा का जो क्रांति कोण होता है वो होता है चौबीस पॉइंट फोर वन डिग्री। क्या होता है? चौबीस पॉइंट फोर वन डिग्री, ठीक है। और ये होता है आपका पानी का, वाटर का, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगी। तीन होता है दोस्तों कांच का है ना, पानी का और यहाँ पे हीरा का, इस सबको याद रखना है। अगला है कि दो संपर्कित उत्तल लेंसों का समतुल्य लेंस जो होता है वो उत्तल ही, उत्तल लेंस ही होता है। जब उत्तल लेंस बोला गया तो उत्तल लेंस ही होगा, ऑप्शन नंबर बाईस का ए। तेईस नंबर देख लेते हैं, कहा गया है आपका कि प्रकाशिक तंतु का जो मूल सिद्धांत होता है वो क्या होता है। देखिए प्रकाशिक तंतु का जो मूल सिद्धांत होता है ये आपका पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर होता है, total internal reflection, option number D T I R पे, ठीक है। अगला है देखिए यहाँ पे आ गया क्वेश्चन कि सामान्य आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि के लिए न्यूनतम दूरी जो होती है वो कितनी होती है? पच्चीस सेंटीमीटर होता है, तो ऑप्शन नंबर चौबीस का डी। पच्चीस देख लेते हैं यहाँ पे कि इंद्रधनुष के निर्माण के लिए निम्नलिखित में से कौन जो है पर कौन सी प्रकाश की घटना सही है, ठीक है। इंद्रधनुष के निर्माण के लिए निम्नलिखित में प्रकाश की जो है कौन सी घटना सही है। देखिए जब भी इंद्रधनुष की बात आएगा तो इसका मतलब प्रकाश का जो वर्ण विक्षेपण के माध्यम से ही होता है इंद्रधनुष का निर्माण, तो पच्चीस का क्या हो जाएगा? सी। चलिए ट्वेंटी सिक्स का देख लेते हैं। कहा गया है कि किस रंग के प्रकाश के लिए कांच का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है। तो देखिए किस रंग के कांच के लिए है ना, किस रंग के प्रकाश के लिए कांच का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है, वो आपका होता है यहाँ पे दोस्तों सही उत्तर हो जाएगा आपका वायलेट। क्या हो जाएगा? बैंगनी के लिए सबसे अधिक होता है यहाँ पे, सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी के साथ चलना है। अगला देख लेते हैं कि विनाशकारी व्यतिकरण के लिए जो पथांतर होता है वो कितना होता है। देखिए विनाशकारी व्यतिकरण के लिए जो पथांतर होता है, फेज डिफरेंस होता है, पाथ डिफरेंस होता है, वो आपका होता है दोस्तों यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा टू एन प्लस वन बट्टा इंटू लेमडा बाई टू, ठीक है। क्या होता है देखो two n plus one into lambda by two, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगी।
अगला यहाँ पे कि प्रकाश की अनुप्रस्थ तरंग जो होती है वो प्रकृति को निम्नलिखित में से कौन सी घटना पुष्टि करता है? परावर्तन, वर्ण विक्षेपण, व्यतिकरण या फिर ध्रुवीकरण। सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पे पोलराइजेशन, ध्रुवीकरण हो जाएगी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। उनतीस नंबर कहा गया है कि अवरोध के किनारों से प्रकाश का मुड़ना क्या कहलाता है। देखिए अवरोध के किनारे से प्रकाश का जो मुड़ना कहलाता है वो कहलाता है आपका विवर्तन, ठीक है, डिफ्रैक्शन। अगला है कि चांदी का कार्यफलन जो होता है वो कितना होता है। देखिए चांदी का जो कार्यफलन होता है work function of silver is, सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पे four point seven electron volt, option number D यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। अगला है कि प्लांक नियतांक, ये जो कांस्टेंट वैल्यू होती है ये आपको बताना है, ये होता है six point six two six गुने दस के पावर माइनस चौंतीस जूल इंटू सेकेंड, ठीक है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगी। अगला देख लेते हैं कि फोटोन का गति के जो द्रव्यमान होता है वो कितना होता है। देखिए फोटोन का गतिक गतिक द्रव्यमान जो होता है वो होता है आपका H H upon C lambda, क्या हो जाएगा एच अपॉन सी लेमडा। अगला है कि निम्नलिखित में से जो है कौन श्रेणी पराबैंगनी परिसर में होता है। देखिए पराबैंगनी परिसर में जो होता है उसका नाम है लाइमन सीरीज, क्या है Lyman series, option number thirty three का ए। थर्टी फोर देख लेते हैं, रेडियो एक्टिविटी के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपयुक्त नहीं है, वो हो जाएगा आपका प्राकृतिक घटना, ठीक है, सही उत्तर यहाँ पे क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, और ये सारे आपका उपयुक्त है, ठीक है। चलिए अगला देख लेते हैं। अगला है कि तेज़ी से चलने वाला जो इलेक्ट्रॉन होता है वो क्या कहलाता है। देखिए तेज़ी से चलने वाला जो इलेक्ट्रॉन होता है वो अल्फा किरण, बीटा या फिर गामा या फिर एक्स, सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पे बीटा किरण। बीटा रेज जो होता है वो सबसे तेज चलने वाला इलेक्ट्रॉन होता है। थर्टी फाइव का ऑप्शन नंबर बी। तो हम लोगों ने यहाँ पे टोटल जो क्वेश्चंस किए हैं वो थर्टी फाइव किया। अगले पार्ट में हम लोग लेकर आए हैं जस्ट इसके बाद थर्टी सिक्स से आगे क्वेश्चन हम लोग लेकर आने वाले हैं। वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। चलिए मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग तैयारी करते रहिए। बाय बाय सभी को, ठीक है।